देखो यारो, प्रशांत नील ने तो अपने इंटरव्यू में खुला बोल दिया कि सलार का केजीएफ के साथ किसी भी तरह का कनेक्शन नहीं होने वाला है। बस इसी को सुनने के बाद सलार और केजीएफ इन दोनों के फैंस काफी ज्यादा डिसअपॉइंट हो गए। अब डिसअपॉइंट हो भी क्यों ना, क्योंकि सलार और केजीएफ के कनेक्शन को लेकर, पूरे केजीएफ यूनिवर्स को लेकर जितने भी सपने देखे थे फैंस ने, उन सारे सपनों को प्रशांत नील के एक ही स्टेटमेंट ने खत्म, bye bye tata good bye कर दिया। जिन फैंस में से कि एक मैं भी हूँ। लेकिन अब प्रशांत नील का इतना क्लियर कहने के बाद भी कुछ फैंस अभी भी मानने को तैयार नहीं है कि सलार केजीएफ के साथ कनेक्टेड नहीं है, और इसीलिए बहुत सारी थियरीज बन रही है सलार के केजीएफ के कनेक्शन को लेकर। तो आज की इस वीडियो में हम इन सारी ही थियरीज को डिकोड करने वाले हैं और ये जानने वाले हैं कि ये सारी जो थियरीज बन रही है वो प्रैक्टिकली पॉसिबल है भी या नहीं। पहली थियरी ये बन रही है कि सलार के ट्रेलर में जो हमें ये वाला कैरेक्टर देखने को मिल रहा है वही गरुड़ा है, जो कि केजीएफ का एम्पायर संभालने से पहले खानसार में था। और जब सूर्यवर्धन का आखिरी टाइम आया और उसने केजीएफ को गरुड़ा को सौंपने का ऐलान किया, तब गरुड़ा खानसार से भाग गया या फिर चला गया और यहाँ पर यानी कि केजीएफ में आकर राज करने लगा। देखो भाई लोग, सॉरी टू से, पर ये सुनने में सिर्फ इंटरेस्टिंग लगता है, बाकी प्रैक्टिकली ये बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। और इस चीज़ के दो रीजंस है, जिसमें से कि एक है कि जो गरुड़ा का रोल प्ले करने वाले एक्टर है यानी कि रामचंद्र राजू, वो सेम एक्टर को सलार मूवी में कास्ट तो किया गया है, लेकिन उनका सलार मूवी में नाम है नारंग। ये नाम सलार के ट्रेलर में भी लिया गया था। और अगर तुम्हें एक और प्रूफ चाहिए तो तुम सलार के विकीपीडिया पेज पर जाकर चेकआउट कर सकते हो सलार मूवी की कास्ट में, वहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि रामचंद्र राजू एज नारंग। अब यहाँ पर एक और आर्ग्यूमेंट हो सकती है कि वो खानसार में नाम बदल कर भी तो रह सकता है ना। नहीं भाई, नहीं रह सकता। वो कैसे, वो तुम्हें सेकंड रीजन में क्लियर हो जाएगा। सेकंड रीजन है टाइमलाइन। सलार और केजीएफ इन दोनों की टाइमलाइन में ज़मीन आसमान का फर्क है। केजीएफ को ढूंढा गया था सूर्यवर्धन के थ्रू उन्नीस सौ इक्यावन में, और वही खानसार एम्पायर की तो शुरुआत एक हज़ार साल पहले ही हो गई थी। अगर तुम केजीएफ की टाइमलाइन को चेकआउट करोगे तो वहां पर तुम्हें पता चलेगा कि उन्नीस सौ अठहत्तर में रॉकी ने गरुड़ा को मार दिया था। अब अगर हमें सलार में जो ये कैरेक्टर दिखाया जा रहा है नारंग, वही गरुड़ा है जो कि नाम बदल कर वहां पर रह रहा है, तो फिर ये बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि सलार की जो टाइमलाइन दिख रही है वो काफ़ी आगे की दिख रही है। यहाँ के एडवांस हथियार को देखकर तुम अंदाज़ा लगा ही सकते हो। तो चलो अब बात करते हैं दूसरी थियरी की, जो कि ये है कि सलार के ट्रेलर में हमें एक सीन दिखाया जाता है वर्धा का, यानी कि पृथ्वीराज सुकुमारन का, जहाँ पर कि हमें उनके पीछे दो बंदे दिखाई देते हैं, जिनमें से कि एक Farman जैसा लग रहा है। तो अब इसी को लेकर ये थियरीज बन रही है कि जो केजीएफ चैप्टर टू में हमें Farman का कैरेक्टर देखने को मिला था, जिसको कि अधीरा ने मार दिया था, वो वहाँ पर मरा नहीं था और उसे रॉकी ने बचा लिया था और खानसार भेज दिया था वर्धा के पास। अब यहाँ पर भी दो रीजन है जो कि इस थियरी को प्रैक्टिकली पॉसिबल होने से रोकते हैं। पहला रीजन तो वही ऑब्वियसली टाइमलाइन, जो कि मैंने तुम्हें पीछे एक्सप्लेन कर ही दिया है, और दूसरा रीजन है मूवी की कास्ट। अगर तुम सलार मूवी के विकीपीडिया पेज पर जाकर वहाँ पर कास्ट में चेक करोगे तो वहाँ पर तुम्हें जो Farman का रोल करने वाले जो एक्टर है यानी कि सरन शक्ति, उनका नाम तुम्हें कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा। अब ऐसे ही बहुत सारे रीजंस है जो कि सलार और केजीएफ के कनेक्शन को लेकर जितनी भी थियरीज बन रही है उन सबको गलत ठहराते हैं। अब ये सब कहते हुए तो मुझे भी बहुत ज़्यादा दुख हो रहा है, लेकिन जो सच है उसे तो एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा ना, वरना यूं ही इतनी बड़ी उम्मीदें लेकर मूवी देखने जाओगे और वहाँ पर उम्मीदें टूटेंगी तो फालतू का हेट ही फैलने वाला है सलार मूवी को लेकर।
और मैं नहीं चाहता कि अपने Prabhas की मूवी को लेकर थोड़ा भी हेट फैले। अब क्या तुमने एक बात को नोटिस किया कि इतनी सारी फैन थियरीज आखिर बनी क्यों रही है? अब ये सारी थियरीज बनने की सबसे बड़ी वजह खुद मेकर्स ही है, क्योंकि जब से उन्होंने सलार मूवी को अनाउंस किया था तब ये क्लियर नहीं किया था कि सलार का केजीएफ के साथ कोई भी कनेक्शन नहीं होने वाला है, सलार एक स्टैंड अलोन मूवी होने वाली है। अब जब मेकर्स ने इस बात को क्लियर नहीं किया था और जब ऑडियंस को पता चला कि केजीएफ और केजीएफ चैप्टर 2 के जो डायरेक्टर है वो एक और अपनी नई मूवी के साथ आ रहे हैं और उसी समय पर कई सारे यूनिवर्स बनने की खबरें निकल कर आ रही थी, तो ऑडियंस को लगा कि शायद प्रशांत नील भी अपना यूनिवर्स बना रहे हैं। सलार को अनाउंस करने के बाद कुछ ऐसी चीज़ें भी होती चली गई जिससे कि ऑडियंस की होप बढ़ती गई। पहले तो हमें सलार मूवी के पूजा इवेंट में रॉकी भाई यानी कि यश देखने को मिले और जब सलार मूवी की कास्ट को अनाउंस किया गया तब हमें वहाँ पर एक नाम देखने को मिला, ईश्वरी राव। ये वही एक्ट्रेस थी जिन्होंने कि केजीएफ चैप्टर 2 में Farman की माँ का रोल किया था। और भाई इसके बाद तो जो फैन थियरीज बनी है, इसके बाद कई सारे यूट्यूबर्स और ऑडियंस मिलकर फैन थियरीज पे फैन थियरीज बनाते गए और ऑडियंस की होप बढ़ती गई। लेकिन अभी तक भी सलार के मेकर्स ने यह कंफर्म नहीं किया था कि सलार और केजीएफ का कोई कनेक्शन नहीं होने वाला है। और जब सलार मूवी का टीजर रिलीज किया गया यूट्यूब पर, तब उसने व्यूज़ के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए, क्योंकि ऑडियंस को होप थी कि यहाँ पर हमें केजीएफ का कनेक्शन देखने को मिलेगा। लेकिन टीजर में हमें ऐसा कुछ खास देखने को नहीं मिला। लेकिन हाँ, कुछ लोकेशंस दिखाई दी जो कि हमें केजीएफ चैप्टर 2 में भी दिखाई दी थी। अब इसकी वजह ये थी कि केजीएफ और केजीएफ चैप्टर 2 को जिस सेट पर शूट किया गया था ना, उसी सेम सेट पर सलार मूवी को भी शूट किया गया है। अब मेकर्स चाहते तो वहाँ पर जो हमें कुछ नंबर्स दिखाई दे रहे हैं उसे वीएफएक्स की मदद से हटा भी सकते थे। अब यहाँ पर मेकर्स ने ऐसा क्यों नहीं किया है वो तो मैं नहीं जानता, लेकिन अब इसकी वजह से जो नेगेटिव पब्लिसिटी हुई है सलार की, उसका असर सलार मूवी के बॉक्स ऑफिस पर तो पड़ने ही वाला है। लेकिन फिर भी यारो, प्रशांत नील के डायरेक्शन पर भरोसा रखते हुए और खास करके अपने Prabhas के लिए सलार मूवी को एक चांस देना तो बनता है। अब हाँ, सलार मूवी केजीएफ के साथ कनेक्टेड नहीं होने वाली है, इसकी वजह से थोड़ा दुख तो हो रहा है, लेकिन फिर भी अब क्या करें। लेकिन अब इस दुख खबरी वाले माहौल में एक खुशखबरी ये है कि सलार का ट्रेलर 2 आ रहा है। सलार का दूसरा ट्रेलर होने वाला है 3 मिनट का। और हाँ, एक और खबर निकल कर ये आ रही है कि सलार मूवी को ए रेटिंग दी गई है, बिल्कुल एनिमल की तरह। अब एनिमल मूवी की तरह इसमें एडल्ट सीन तो नहीं होने वाला है, लेकिन काफ़ी तगड़ा एक्शन होने वाला है, काफ़ी खून खराबा होने वाला है सलार मूवी में। अब देखो भाई, मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद किसी को भी हर्ट करना नहीं था। मुझे भी बहुत उम्मीदें थी केजीएफ यूनिवर्स को लेकर, लेकिन अब जो सच है वो तो बताना ही पड़ेगा ना। लेकिन मैं अभी ये कहूँगा कि अगर प्रशांत नील की बात झूठ निकलती है और सलार का हमें केजीएफ के साथ कनेक्शन देखने को मिलता है, तो इस दुनिया में मुझसे ज़्यादा खुश और कोई नहीं होगा। अब हम ये उम्मीद ही कर सकते हैं, उम्मीद के अलावा हम और कर ही कह सकते हैं। तो चलो अब इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। अगर ये वीडियो तुम्हें पसंद आया तो लाइक मारो इस वीडियो को, और अगर इस चैनल पर तुम नए आए हो कहीं से भी तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। मैं मिलूंगा तुमसे किसी और अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में। बाय।